तुप्रभात वच्चों आज में कच्छा आठ के विद्यार्थियों के लिए नया अध्याय वर्ण विचार लेकर परस्टुत हुआ हैं वच्चों वर्ण भासा की सबसे छोटी लगतब इकाई है इसके अन्य टुकड़े नहीं किये जा सकते जैसे छोटा आ बड़ा आ छोट चो टी बड़ी अ कि जैसे छोटा बड़ा छोटी बड़ी शोटा उ बड़ा उ ली जिए यह अए ओओ इत्यार ये ऐसे वर्ण है जिनके टुकड़े नहीं किया जा सकता अब दूसरा है जिसे आं काम दाम तो इनके टुकड़े किये जा सकते हैं इसलिए हम इनको वन नहीं कह सकते हैं वन नहीं कह सकते हैं जिनके अन्य टुकड़े ना किये जा सकते हैं जैसे बड़ा आ जम्मा मा बराबर आम का जमा मा बराबर का तो इनके टुकड़े किये जा सकते हैं लेकिन वर्ड के टुकड़े नहीं किये जा सकते हैं वर्ड भासा की सबसे छोटी से छोटी ध्वन इकाई जिसके और छोटे टुकड़े नहीं किये जा सकते हैं वण कहलाते हैं अब इसके बाद नंबर आता है वण माला का व्रमाला का साथ और अर्थ है वर्णों का समूँ तो वर्णों और सवोकास हिसलोग को वर्ण माला कहते हैं तो में इस प्रकार है चोटा आ, बड़ा आ, चोटी इ, बड़ी इ, चोटा उ, बड़ा उ, री ए, आ, आ, ऊ, आ, उ, अ, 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 आ, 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 और इसके भेद है इसके दो भेद है नमर एक स्वर और नमर दो व्यंजन अब स्वर किसे कहते हैं जिनवर्णों के उचारणों में किसी अन्य ध्वन किया सकता नहीं होती उसे स्वर कहते हैं अर्थार हमारे मुख से निकलने वाली हवा बीना किसी रुकावट के मुख से बाहर निकलती हैं उसे सवर कहते हैं। नहीं लेनी पड़ती। तथा हमारे मुख की हवा बिना किसी बाधा के बाहर निकलती है उन्हें स्वर कहते हैं इनकी संख्या ग्यारा है यह इस प्रकार है चोटा आ बड़ा आ चोटी इ बड़ी इ चोटा उ बड़ा उ वी ए आ आ ओ अब हम स्वर के भेदू के बारे में जानेंगे स्वर स्वर के तीन भेद होते हैं नमबर एट हरस्ट स्वर नमबर दो दीर भी स्वर और नमबर दीन प्लूट स्वर हरस्ट स्वर किसे कहते हैं जिन वरणों के उचारण में एक सेकंड के पांच में हिसे का समय लगता है अर्था एक मात्रा का समय लगता है उसे हरस्ट स्वर कहते हैं इनकी संख्या चार है छोटा आ चोटी ई चोटा उ वी दूसरा है दीर भी स्वर दीर भी स्वर की उचारों में हरस्वर से दो गुना समय लगता है अर्था दो मात्रा का काल लगता है इसलिए इन्हें दीग स्वर करते हैं यह साथ है बड़ा आ बड़ी ए बड़ाओं ए आए ओ अब अब दीग स्वर के उचारों में हरा सुस्वर से दो गिना समय लगता है था मात्रा काल लगता है इसलिए हमिंस हैं प्रुत स्वर में हरा स्वर की इसार तीन गुणा अरथा मात्रा का समय लगता है इसलिए ह हम कहते हैं जैसे मैय या चाहुत तो यह हुआ सोड़ के भेड तीन प्रकार के होते हैं आपको अभी बताया गया इसके बारे में मिस्तार से अगली कच्छा में हम आपसे फिर मिलेंगे तब तक के लिए धन्यवाद